और मैं पुनह ही अस्पष्ट करना चाहूंगा कि CAA एक ऐसी एक ऐसा रूल है जिसके साथ किसी के साथ कोई नागरिप्ता किसी की जानी नहीं इसके लिए हम लोग ने 179 कंपनी PSE, 100 कंपनी हमें CAA भी मिली हुई है CAA को लेके ये संभवना व्यक्त की जा रही थी, इसको जल्दी सरकार लागू करे लिए इसको लेके हम लोगों ने अगरिहत तैयारिया की थी पहले से और हमारे जितने भी फील्ड के अधितारी हैं उनको इस संबन में संसिटाइज कर दिया गया था और उनकी लगातार सभी स्टेकोल्डर्स जैसे धार्विक नेता हैं, पीस कमीटी के मेंबर्स हैं, डिजिटल रॉलिंटियर्स हैं और सिबिल डिफेंस के लोगों हैं, उनके साथ लगातार वार्ता चल रही थी और मैं पुनह ही अस्पस्ट करना चाहूंगा कि CAA एक ऐसी एक ऐसा रूल है जिसके साथ किसी के साथ कोई नागरिक्ता किसी की जानी नहीं, एक एनेबिलिंग प्रोविजन है जिससे कि किसी को नागरिक्ता दी जाएगी और वो ऐसे लोगों की जो हमारे पडोसी देशों स धार्मिक कारणों से परिशान होके यहां आए उनकी संख्या भी बहुत कम है और इसका व्यापक असर भी दिख रहा है सभी धार्मिक नेताओं ने इस समय में अपनी पॉजिटिव टिपणी दी है और हम लोग लगातार एतियाद बरत रहे हैं और जहां तक कानून विवस् शुनाओ के दिश्टिगर उसका उपयोग कर रहे हैं इसके अलावे जितने भी तकनीकी संसादन हैं हमारे सीसी टीवी है हमारे डूम कैमरा है हमारे बाइनो कुलर्स है अन्य जो तैयारियां एक संवेधनशीर प्रकरण को डील करने की होती है वो चीज़े हो रही है सेक्ट प्रकरण को लोगों के साथ मिल बैठके निपटा लेंगे और आने वाले समय में यहां किसी तरह की कानुनी वरस्ता उत्पन नहीं होने की जाए ऐसे अस्थान जहां पहले दिखते हुई थी या कुछ जो संवेधनशील अस्थान हम लोग ने चिन्नित किये हैं या कुछ सं पद्रवी कत्तों के पहचान भी हम लोग ने की है उन पे लगातार और सतर्क दिश्टी है हमारी डिप्लाइमेंट जो फील्ड में वो उसी के मद्दे नजर है कहीं से भी कोई व्यक्ति अगर गड़बडी करने की कोशिक करेगा आम यंता पे रिमर्फलानी की कोशिक करेग तो हम उस पर कठोर कारवाई करेंगे चाथा साथ ही हमारे मुख्याले चाथा सभी फील्ड लेवल पर सोशल मीडिया की मौनिटरिंग भी राउंड अ क्लॉग की जा रहे हैं हमारे अधिकारी चीजों को देख रहे हैं डीजीपी मुख्याले अस्तर से भी जो कंट्रोल रूम है इसमें एक राजपत्तित अधिकारी के नत्रुत में चीजों को मौनिटर किया जा रहा है